हालो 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 फ्रेंड्स मैंना आम रज्वन सिंग है और मैं आपको मनुपिज्ञान पढ़ाऊंगा यह मनुपिज्ञान की कलास यूपिटेट चीटेट टेसे रिक्षाओं के लिए जो कि कि विभिन ने परदेशों में अध्यापक पातरता के लिए आउस्यक होता है महां तीस नमबर का आता है सब्रशन पत्र बनता है उन सभी के लिए उपयोगी होगा और आप लोग मेरे साथ जुड़े ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को लाइक करें सेयर करें और मेरे मुलिण में आपको मताइंगे कि मुलुभ इज्यान क्या है मनौभ इए में क्या पढ़ना चाहिए कि कि नपिन आव शचय ना आवस्याक है कि से अग्या के प्रस्ट परीश्ण आते हैं कैसे उन प्राष्णों में हम इन प्रस्ट्रश खूल को Đिल करेंगे उन से समद्दित कुछ छोटी छोटी बाते हैं जिन पर हम चर्चा करेंगे फिर आगे के नेक्स्ट वीडियो में हम विस्तार से इसके वारे में पढ़ेंगे यह मेरा फस्ट वीडियो है मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें लाइक करें शेयर करें आपका अगर सायोग मिला तो मैं आपको यह सबी वीडियो लेक्चर्स फ्री में प्रोवाइड कराता रहूंगा आप डेली मेरे इस चैनल पर दो वीडियो प्राप्त करते रहें जिने पढ़ करके आप आसानी से प्रिच्छाओं को पास कर सकते हैं हम मनों वे ग्यान सुरू करें उससे पहले जो बरतमान समय में सम कुछ नहीं कर सकती ऐसे ही समाज में जो मुर्क पड़े वरे हैं इनकी वज़े से ना यह बीमारी कम हो रही है और ना ही बीमारी का संकरमण फैलने से रुक रहा है लोगों की जिंदगिया जा रही है लाखों लोग मरे जा रहे हैं लेकिन भी इनकी आखे नहीं खुल रही ह है इसको एक बिल्कुल हलके में ले रहे हैं जिसके विज़े से पुरी दुनिया में तब ही मचीवी इसका संकरम और चिन तूट नहीं बा रहा है तो सरकारे प्रियाश कर रही है लेकिन इस समय सबसे ज़्यादा जो आसा की किरड किसी के तरफ से दिख सकती है जो इस समाज मॉर्श cargo वहार हमारी से मचा सब्ट से और भइग्यानिक है जो दीनो रात काम कर रहे हैं जिससे समस्यासी निचाथ मिल सकें में उन सभी को धन्यवदिदेना चाहता हूं और आप लोगों से भी कहना चाहता हूं मैंने मासक तो नहीं लगा रखाए क्योंकि मैं अपने घर इस बीमारी का जो परेडाम हो आप देख पा रहे हैं भारत में ही करोड़ों लोग अपने रोजी रोजगार को खो चुके हैं और इस समय वो दो वक्त की रोटी के लिए सरकार के पांच किलोग चाहो लोगर के हूँ पर निरबर है यहां सने का विसे नहीं लेकिन बड़े पर रहा है विचारों को दो वक्ती रोटी भी निशिव नहीं हो पा रही है बहुत सारी मेरी संस्था है जिन्होंने मदद किया अच्छा है करते रहा चाहिए लेकिन मुर्खों को ध्यान रखना चाहिए जिनकी वज़े से भी मारी फैल रही है बचाव करे इसको गंभीरता से ले कोई मजाक नहीं है जिस दिन आपके घर तक यह आप रता जाएगी जिने हैसास होगा कि आपने कितनी बड़ी गल्दी की है तो अब इस टापिक से हटते हैं और अपने टापिक पर आते हैं जो हमारा है वह मौनो विज्ञान साइकोलोजी जो यह मौनो विज्ञान है इसमें से आपके यूपीटेट में यूपीटेट प्रिक्जाम हो तो वहां भी यह तीस नंबर का होता है तीस कुष्चन आते हैं और सीटेट उग्जाम होता है सेंटरल एजिविल्टी टेस्ट तो वहां भी यह तीस नंबर के प्रश्न बनते हैं तो तीस तीस नंबर के प 15 कुष्चन ऐसे होते हैं जो सब्जिक्टिव होते हैं जैसे उसमें पूछा जाता है कि यह स्टेटिमेंट किस मनोविज्ञान कहा इसकेनर ने क्या कहा था पाउलाव ने कौन से जानवर पे एक्सपरिमेंट किया और रूसों ने क्या कहा बालक के पुस्तक में समझी करिकुलम बना हुआ है जिसे हम फ्रेमवर्क कहते हैं नेशनल फ्रेवर दो हजार पांच उसमें कौन सावी से कि सुद्दे से पढ़ा जाता है सब के वारें विस्तार से दिया गया है तो उन सभी में से जोड करके जो फैक्ट्यूल कुष्चन होते हैं फैक्ट वेसिस आते 15कुष्चन आपकी पूरे मनो विञ्ञान और एक बालक की समझ के आधार पर होता है कि आपने मनुविज्ञान का ध्यन किया आपने सिच्छा मनुविज्ञान पढ़ा आपने बाल मनुविज्ञान पढ़ा उसको पढ़ करके आपने क्या सीखा किस तरीके से एक बालक को आपको हैंडल करना है तो उससे जुड़े हुए जो practical question होते हैं, वो लगभग 15 होते हैं, जो हर परिच्छा में आते हैं, जो 15 factual question है, इन्हें आप previous year के paper कर ले, मेरे पास class notes में आपको दूँगा, और आपको लगभग 15 pretty set दूँगा यहां से, और जो आपको video lectures मिले वो, और जो previous year के pretty set है, वो भी आपको मिलेगा, आज तक जि series provide करवा देंगे, तो आपको previous year का question paper, और मेरा जो अपने रे, द्वारा खुद का लिखा हुआ, मेरा एक short note है, जिसमें आपको पूरी तथे मिल जाएंगे, मौनों विज्ञान के, जिने आपको की division की तरह बहुत आसानी से द्यार कर सकते हैं, वो आपको हम provide कराएंगे, त उससे आप अगर खरीदते हैं, और उस पढ़ते हैं, तो यह 15 question वहां से आपको 100% मिल जाएगा, और यह 15 question जो की practical होता है, यह थोड़ा टप भी होता है, क्योंकि आपके जो सोचने की समता है, जो बालक को समझने की योग्यता है, उसमें आधारित होता है, तो यह 15 question को समझ समझने के लिए आपको अमरे साथ बना रहना होगा, और मेरे सारे वीडियो लेक्चर से आपको मिलेंगे, और जिन लोगोंने कुर्स खरीद रखा, उनको तो सारे वीडियोज मिलेंगे, जिननोंने नहीं खरीद रखा है, कुर्स नहीं पर्चेश किया है, वो भी अपना उ गुश्राइब काशनावाले आपके अपको देखना होता है और अपने विवेक का इसतेमाल करके इसका उतर देना होता है सो यह पैटन होता है परिच्छा का और उसमें यह सब चीज़ें आपको बहुत काम आने वाली हैं तो मॉनोविज्ञान के अगर आप करें तो अगरेजी में इसको साइकोलोजी कहते हैं म NPC evolution psychology कहा जाता है जब मौनविज्ञान को। कि मौनविज्ञान क्या है कहां से शूरू हुआ लेकर टूश दो स्टेट्मेंट में आपको बटाता हूं जुन सुन करके समझ सकते हैं कि मनव्ध्यान क्या है जैसे पहला स्टेटमेंट हैने स्केंटर का इसके का मोनोति ईत्रिक्यार भुद्ध्यानेशनों अगर हम पढ़ते मोन विग्यान स्ट्छा का और भुद्ध्यास है यह स्टेटमन इस consistency अपने नाम सुना होगा तो यह जो स्टेटमेंट इसको पढ़के आपको एक बात समाज में आ जाएगी कि जैसे समाज में आपने देखा होगा कि जो हमारा इसके लिए साइन्स को इसलिए डाला गया जिससे समझी कुरूतियों का अंत हो सके लोगों के इंदर वेग्यानिता बढ़े जो बिरुजगारी कि समस्या वह भी दोर हो इसके लिए साइन्स पढ़ाया जाता है बालग कृटिकल ठिंकिंग करना सीख जाए अर्थात आथार्किक नहीं अधार्किक बाते करना सीके जैसे मारा मस्तिस्क होता है इसके दो भाग होते हैं एक भाग लौजिकल मॉइंड और एक होता है इमोसटा है तुझ जो इमोशनेल अटेटेश्मेंच मेंच बहावनातम स्वाख पच्छवाला मस्तिस्क होता है वो जर्णलिस अभी अधी में परधान होताए है को कुछ में कम परधान मुदा है और जो logical मांड्ी में होता है और पर अब कुछ कम होता है पर तो जब हम परिष्थितियों को ज्यादा लोजिकल होता है तो हमें लोजिकली देखना है कि यह मौनोविज्ञान क्या चीज़ है तो अगर हम लोजिकली देखें तो जो पहला विक्तिता जिसने इस पर चर्चा कर रखी है वो इसकी नर है इसने कहां मौनोविज्ञान से चाका अधारभुद विज्ञान है इनका एक statement है इससे आप समझे तो मौनो विज्ञान psychology को एक science माला जाता है यह भी science है human science है जिसके अंतरगातम बालक के मस्तिष्क का उसके व्यवहार का उसकी सारीरिक दसा का अध्यन करते हैं कि किस तरीके से वो पर इस्थितियों के अनुसार अपने आपको ढालता है तो मौनो विज्ञान सिच्छा का एक आधारवुद विज्ञान है यह कतर इस्किनर का है और बाल मौनो विज्ञान बालक के सारीरिक तथा मांसिक विकास का अध्यन करता है तो बाल मौनो विज्ञान में हम लोग बालक के सारीरिक और मांसिक विकास का संपूर अध्यन प्रियोग आत्माग फिर सामाजिक या समाज मनोबिग्यान नेश्ट है उद्योग मनोबिग्यान जो इंडेस्टरियल साइकोलोजी है उद्योगों में जो बच्चे करते हैं पढ़ा जाता है सोसल साइकोलोजी जो है सामाजिक सम रस्ता बनाने के ळिए समाज को सही जिसा देने के लिए क्या-क्या आवस्षिक चीजह होती है वहीं इस समाजिक प्रूरण के इंतरगदres शिखाय जाता है और इसमें जो रूरियनी सिखाय जाता बच्चे के जन्म से लेकर के 18 वर्स तक किस प्रकार का प्रिवर्तन उसके सरीर में मस्तिस्क में सम्मेवों में होता है उसके बारे में विस्तार से हम सर्चा करने वाले हैं तो यह कई बार पूछा जाता है कि बाल मनुविग्यान में हम अध्यन करते हैं तो बाल मनुविग्य प्रोडों में आप जानते हो जैसे कहा जाता है कि जो बुजुर्ग होते हैं वो बच्चे का रूप होते हैं तो ऐसा क्यों कहा जाता है क्योंकि उनके कुछ व्योहार ऐसे होते होंगे जो बच्चों की तरह होते होंगे उनसे में खाते होंगे वैसी क्रियाई करते होंगे उस से अवस्था को अथारा को पार करने दो एवस्था आती आती है दिरे बहुत सरी अवस्थाइझ है करेंगे नेस्ट है आत्मक डभलप्मेंट साइको करेंगे निदान करने सिद्याम विज्ञान बद्बंड परक जित्धन नहीं चाय से इसekt भात youtube और एक भाग जो है वो है बाल मनोविग्यान यह में ध्यान में रखना है इन दोनों से हमारी परिच्छाओं में प्रास्ट आएंगे जब प्रतोगिता प्रिच्छा में भाग लेंगे वहाँ पर हमें इन से जुड़ेवे प्रस्थ्न मिलेंगे कि यह जो परामनो विज्ञान है इसके बारे में एक बार ध्यान में रखिया गए परोप्रिणों विज्ञान को आधुनिक साखा कहते हैं यह मोनो विज्ञान की सबसे आधुनिक साखा है परामनो विज्ञान मोनो विज्ञान की आधुनिक साखा है और इस परामनो विज्ञ इसके इंतरगत विभिन श्थितियों का अध्यान किया जाता है इस पर देखें तुझे से कोई एक psychological environment होता है पर स्थितियां होती है उनके बीच में कोई किस तरीके से व्यवहर करता है व्यक्ति उस व्यवहरों का ध्यान कियाता है जिसे हम डूब परस्णाल्टी या personality भी कहते हैं तो हमने जो भी तक यहां कि बताया आपको मोनो फिंग्यान के बारे में बता दिया कि मॉनो इग्यान सिच्छा का धारभोत विग्यान घळा ने कही थी और बाल मॉनो कि विक्थी के बारे में विस्तार से आधिन करते तो कि तो सामाजी та सारी आतीक सबीक प्रकार के विक्था की चरचा क्जाएगी सिछ हम बिज्यान में बढ़े निया है तेदेजिये और शिच्छामनो बिग्ञान में सिखाया जाता है कि एक अध्यापक को किस तरीके से अध्यापनकार करना चाहिए, क्लास में किस तरीके से पढ़ाना चाहिए, जिससे सभी वालक एक साथ आसानी से समझ सके, आप यह सम पढ़ाने के क्यों जुरुत पढ़ती है, क्योंकि जो ये कक्षा होती है प्राइमरी एजूकेशन की हो या हायर एजूकेशन की हो उनमें जो बच्चे होते हैं वो विभिन प्रिष्ट भूमी वाले होते हैं उसमें विशिष्ट बालक भी होते हैं सामाने वालक भी होते हैं उसमें बहुत संस्कृति कक्षा होती है बहुत संस्कृ सब के बावजूद सब को हमें एक ही विशे पढ़ाना होता है जिससे कि सारे वच्चे समझ जाएं तो यह कैसे होगा इसके लिए हमें को एक ठोस रड़नीती बनानी पड़ती है और जो रड़नीती यह बना जाती है उसी आप कैसे प्रस्तुत करेंगे की बालक आसानी से समझ सकें तो यह है एक चोटा सा वीडियो है जिसमें हमने आपको बताया उसमें से तीन बाते ध्यान में रखियेगा जो परिक्षा में ज्यादा सड़नी सबस्क्राइब हैं तो ऊस प्रिक्षा में प्रज़ेयर हैं से सबस्क्राइब झतले ह Enfin सबस्क्राइब क्या तो